हेलो फ्रेंड्स, आज हम डिस्कस करेंगे इंडिगो के बारे में। देखिए, इंडिगो की बात करें तो ये एक ओल्डेस्ट वेट डाई है जिसका ओरिजिन इंडिया है, तो इसी के बेसिस पर इसको इंडिगोटिन कहते हैं। अब नेचुरली बात करें तो ये इंडियन प्लांट इंडिगोफेरा टिंक्टोरिया और यूरोपियन प्लांट आइसेटिस टिंक्टोरिया में इंडोक्साइल के ग्लूकोसाइड के फॉर्म में मिलती हैं। अब इसको सिंथेसाइज कैसे किया जाता है तो देखिए, जब इंडिकेन का एसिडिक या एंजाइमेटिक हाइड्रोलाइसिस किया जाता है तो उससे इंडोक्साइल ऑब्टेन होता है, और इंडोक्साइल का जब एरियल ऑक्सीडेशन करते हैं तो उससे इंडिगोटिन प्रोड्यूस होता है। देखिए, ये हो गया इंडिकेन। जब इसका एसिडिक या एंजाइमेटिक हाइड्रोलाइसिस करते हैं तो बीटा ग्लूकोज और इंडोक्साइल ऑब्टेन होता है। ये हो जाएगी इसकी इनॉल फॉर्म और ये हो जाएगी इसकी कीटो फॉर्म। अब इंडोक्साइल का जब एरियल ऑक्सीडेशन करते हैं तो उससे इंडिगो या इंडिगोटिन ऑब्टेन होता है। अब इस मेथड के अलावा हम इंडिगोटिन को कुछ और मेथड से सिंथेसाइज कर सकते हैं। इसमें पहला हो जाएगा ह्यूमन्स फर्स्ट इंडिगो Synthesis. ये 1890 में डिस्कवर किया गया था। इस प्रोसेस में एनिलिन और क्लोरोएसिटिक एसिड को जब हीट किया जाता है तो इनका कंडेंसेशन होगा और ये कंडेंस्ड प्रोडक्ट बनेगा, जिसकी रिएक्शन NaOH और सोडा अमाइड के साथ इस टेम्परेचर पर करवाते हैं तो यहाँ से H2O molecule remove होगा और रिंग क्लोजर हो जाएगा, तो इससे इंडोक्साइल ऑब्टेन होगा। अब इंडोक्साइल का एरियल ऑक्सीडेशन करते हैं तो इंडिगोटिन या इंडिगो ऑब्टेन होता है। फिर सेकंड पॉइंट हो जाएगा ह्यूमन्स सेकंड इंडिगो Synthesis. ये 1896 में डिस्कवर किया गया था। इस मेथड में एंथ्रेनिलिक एसिड को क्लोरोएसिटिक एसिड के साथ जब हीट किया जाता है तो कंडेंसेशन रिएक्शन के थ्रू ये कंडेंस्ड प्रोडक्ट बनता है, और इसको जब NaOH और सोडा अमाइड के साथ हीट करते हैं तो इंडोक्साइलिक एसिड ऑब्टेन होता है। अब इसका डीकार्बोक्सिलेशन करते हैं तो यहाँ से CO2 remove हो जाएगी और इनॉल फॉर्म जब कीटो में कन्वर्ट हो जाती है तो ये इंडोक्साइल बनेगा। अब इसका एरियल ऑक्सीडेशन करते हैं तो इंडिगो या इंडिगोटिन ऑब्टेन होता है।
अब बात करते हैं इसकी फिजिकल प्रॉपर्टीज़ की। तो देखिए, इंडिगोटिन एक डार्क ब्लू कंपाउंड होता है जिसका मेल्टिंग पॉइंट 663 केल्विन होता है। अब सॉल्युबिलिटी की बात करें तो इंडिगोटिन वाटर और दूसरे ऑर्गेनिक सॉल्वेंट्स में इनसॉल्युबल होता है। फिर बात करते हैं केमिकल प्रॉपर्टीज़ की। तो देखिए, जब इंडिगोटिन की रिएक्शन एल्कलाइन सोडियम हाइपोसल्फाइट के साथ करवाई जाती है तो इनसॉल्युबल इंडिगोटिन एक सॉल्युबल कलरलेस फॉर्म या ल्यूको फॉर्म में रिड्यूस हो जाता है जिसका कलर वाइट होता है और इस फॉर्म को हम इंडिगो वाइट कहते हैं। अब देखिए, जिस क्लोथ को डाई करना होता है उसको इस एल्कलाइन सॉल्यूशन में सोक किया जाता है और फिर उसको एयर में रख दिया जाता है। अब एयर में रखने की वजह से डाई का एरियल ऑक्सीडेशन होगा और क्लोथ पर ओरिजिनल ब्लू कलर इम्पार्ट हो जाता है। ये हो जाएगा इंडिगो या इंडिगोटिन जो कि ब्लू कलर शो करता है। अब इसका रिडक्शन करते हैं तो इंडिगो वाइट ऑब्टेन होता है जो कि वाटर सॉल्युबल होता है और इसका जब वापस ऑक्सीडेशन करते हैं तो इंडिगो या इंडिगोटिन ऑब्टेन होता है। अब बात करते हैं इंडिगोटिन के यूजेस की। तो देखिए, इसका यूज लार्ज स्केल पर डाई के फॉर्म में किया जाता है क्योंकि इसका कलर एक्सीलेंट होता है और अगर हम सिंथेटिक इंडिगो की बात करें तो उसकी कॉस्ट नेचुरल इंडिगो के कंपैरिजन में कम होती है।